हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक BHARGAVA BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है भारतीय संविधान के प्रमुख अनुच्छेद। अनुच्छेद जो याद करने में बहुत ज्यादा क्या होते हैं, मुश्किल होते हैं, क्योंकि अनुच्छेद इतने सारे हैं कि कितने याद रखें। तो मैंने आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल यानी अनुच्छेद है उनको मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ, ठीक है। जो एग्जाम में प्रीवियस जितने भी एग्जाम है, जितने भी एग्जाम होते हैं, एसएससी हो गया, व्यापम हो गया, पीएससी हो गया, जहां जहां भी अनुच्छेद यानी आर्टिकल से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं तो वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ, ताकि ये जो आर्टिकल्स होते हैं क्या होते हैं, बार बार रिपीट होते हैं, ठीक है, ताकि आप लोगों को याद भी हो जाए। और आर्टिकल ऐसे नहीं बताऊंगा कि सिर्फ एक एक पॉइंट, उसके बारे में पूरा डिटेलिंग में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो बड़े ध्यान से इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, ताकि आपके दिमाग में ये पूरा का पूरा जो भारतीय संविधान के प्रमुख अनुच्छेद है वो दिमाग में आपके बैठ जाए, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, स्टार्ट करने से पहले वही एक बात की अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे ऐसा लाल कलर का बटन है, इसे दबाकर प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। ये करना बिल्कुल फ्री होता है और इसके सामने जो बेल का आइकन है इसको भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बहुत सारे बच्चे कहते हैं वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो आप जब तक ये बेल ऑन नहीं करेंगे तब तक आपको वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। और बहुत सारे लोगों का डाउट है कि W W dot BHARGAVA class dot com पर कंप्यूटर के नोट्स नहीं मिल रहे हैं, तो आप यहाँ जाएंगे तब आपको मिलेगा, ठीक है। आप यहाँ जाएंगे तब आपको मिलेगा W W dot BHARGAVA class dot com. यहाँ पर जाइए, यहाँ पर पीडीएफ जो है ई बुक के माध्यम से हमने बनाया हुआ है वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर कंप्यूटर के पूरे जिसमें आरआई का जो सिलेबस कवर किया है, पटवारी का जो सिलेबस है वो कंप्यूटर का, वो पूरा आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो यहाँ जाकर आप ले सकते हैं, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा और लाइक करना तो बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, भारत का संविधान जो है, थोड़ा सा एक, एक मिनट देख लीजिए इसके बारे में थोड़ा सा। संविधान वह दस्तावेज होता है जिसके आधार पर किसी देश की शासन व्यवस्था संचालित की जाती है। भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन, ये एग्जाम में पूछा जाता है, गठन जुलाई 1946 में कैबिनेट मिशन की प्रस्तावना के आधार पर किया गया था, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखना है आपको। भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। इसके निर्माण में 2 वर्ष 11 माह 18 दिन का समय लगा था। आरंभ में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 आर्टिकल, 22 भाग और 8 अनुसूचियां थी। जो अनुसूचियां अब बढ़कर कितनी हो गई है, 12। जो भाग थे 22 वो अब बढ़कर कितने हो गए हैं, 25। और जो आर्टिकल थे अब बढ़कर कितने हो गए, 448, आठ, चार सौ अड़तालीस, ठीक है। तो आपको ये नया जो डाटा है ये याद रखना है कि अनुच्छेद ये जो था ये बुक में लिखा हुआ है, ये पुराना डाटा है। तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद पहले थे, अब वो कितने हो गए 448। भाग कितने थे 22, लेकिन अब कितने हो गए हैं 25। और अनुसूची कितनी है तो अब हो गई 12, ठीक है।
देखिए, भारतीय संविधान के प्रमुख भाग जो हैं, तो इन्हीं भागों को जब तक आप ध्यान में नहीं रखेंगे तब तक आपको अनुच्छेद याद नहीं होंगे। तो थोड़े से भाग देख लीजिए, जिसमें भाग एक में क्या है, संघ और उसके क्षेत्र, ठीक है। क्या है भाग एक के अंदर में? संघ और उसके क्षेत्र, जो अनुच्छेद एक से लेकर चार तक है। कहां तक है? अनुच्छेद एक से चार तक। दूसरा भाग कहता है नागरिकता, जो हमारी नागरिकता है वो हमारे कौन से अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद पांच से लेकर ग्यारह, ठीक है। तो ये ये जो पॉइंट है अनुच्छेद और नागरिकता, ठीक है, ये भाग संबंधित क्षेत्र और अनुच्छेद आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना ही पड़ेगा, ठीक है। संघ और उसके क्षेत्र क्या है? अनुच्छेद एक से चार। नागरिकता क्या है? अनुच्छेद पांच से ग्यारह। मूलभूत अधिकार, ठीक है, मूलभूत अधिकार क्या है? अनुच्छेद बारह से पैंतीस। राज्य के नीति निदेशक तत्व, यह है अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। फिर भाग चार का ए मूल कर्तव्य, यह अनुच्छेद 51 ए, ये इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, इसके बारे में मैं डिटेल आपको बताऊंगा। भाग पांच है संघ, ठीक है, संघ क्या है? अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन। फिर है भाग छह राज्य स्टेट, अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस। फिर भाग सात संविधान का सातवां संशोधन जो है अधिनियम 1956 द्वारा निरसित, ठीक है। फिर भाग आठ संघ राज्य क्षेत्र, अनुच्छेद दो सौ उनचालीस से दो सौ बयालीस। फिर भाग नौ पंचायत, जिसमें अनुच्छेद 243 से 243 ण तक है, ये ण, ठीक है, क ख ग घ ङ, ये वो वाला जो है ये ण तक है, ठीक है। उसके बाद में भाग नाइन का ए नगर पालिकाएं, ये है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस पी से दो सौ तिरालीस जेड तक, ठीक है। उसके बाद में भाग दस है अनुसूचित जात, अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र, यह है अनुच्छेद 244 से 244 ए। फिर है भाग 11 संघ और राज्यों के बीच संबंध, अनुच्छेद 245 से दो उसके बाद में भाग 12 वित्त संपत्ति संविधान संविधान और वाद, यह अनुच्छेद दो से 301। फिर भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य और समागम, अनुच्छेद 301 से 307। फिर संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं, अनुच्छेद 308 से 323। फिर 14 ए अधिकरण, अनुच्छेद 323 ए से 323 बी। फिर 15 है निर्वाचन, अनुच्छेद 324 से 329 ए। फिर 16 कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध संबंध, अनुच्छेद 330 से 342। सत्रहवां है राजभाषा, अनुच्छेद 343 से 351। फिर अठारहवां आपात उपबंध, अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360। फिर प्रकीर्ण, यह अनुच्छेद 361 से तीन सौ सड़सठ। फिर संविधान के संशोधन, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है तीन सौ अड़सठ। फिर है इक्कीसवां अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध, अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बयानवे। फिर भाग बाईस संक्षिप्त नाम प्रारंभ हिंदी में प्राकृत पाठ और निरसरण निरसन, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ पंचानवे। तो ये है तीन सौ पंचानवे तक के अनुच्छेदों का जो भाग है बाईस, वो भाग को यहाँ पर मैंने बता दिया। अब चलते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में पूछे गए हैं उस आर्टिकल्स पर चलते हैं, उन अनुच्छेदों पर चलते हैं जो एग्जामों में कई बार पूछे गई हैं। तो सबसे पहला जो है उसके अंदर में अनुच्छेद सत्रह, ये पहला है, ठीक है, ये इससे मत देखिएगा, अनुच्छेद दो नहीं है, अनुच्छेद एक नहीं है, ये अनुच्छेद सत्रह पढ़िएगा। यहाँ पर अनुच्छेद सत्रह, अस्पृश्यता। अस्पृश्यता का मतलब होता है कि जननी उच्च नीच की भावना, ऊंच नीच की भावना, जिसको कहते हैं अनटचेबिलिटी, इंग्लिश में कहते हैं अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता, ठीक है, से संबंधित है। अस्पृश्यता का अंत, अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए इसे दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। अनुच्छेद सत्रह, अस्पृश्यता, अनटचेबिलिटी, आपको याद रखना है, ऊंच नीच की भावना के कारण इसको क्या किया गया है, अस्पृश्यता का अंत, अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए इसे दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता, आपको याद रखना है, अस्पृश्यता, अनटचेबिलिटी, अनुच्छेद सत्रह, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जामों में पूछा गया, खासकर एसएससी और व्यापम के एग्जामों में ये बहुत बार पूछा गया है। उसके बाद है अनुच्छेद इक्यावन। अनुच्छेद इक्यावन जो है वह है अंतर्राष्ट्रीय शांति, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय शांति से अब मतलब देखिए राज्य, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का, राष्ट्रों के बीच न्याय संगत और सम्मानपूर्ण संबंधों को बनाए रखने का, संगठित लोगों के एक दूसरे से व्यवहारों में अंतर्राष्ट्रीय विधि और संधि बाध्यताओं के प्रति आदर बढ़ाने का, अंतर्राष्ट्रीय विवादों के माध्य स्तंभ द्वारा निपटारे के लिए प्रोत्साहन देने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो ये है अंतर्राष्ट्रीय शांति अनुच्छेद इक्यावन और अनुच्छेद सत्रह। अनुच्छेद सत्रह है अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता। अनुच्छेद इक्यावन क्या है, अंतर्राष्ट्रीय शांति। तो ये दो जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो तीसरा है अनुच्छेद इक्यावन अ, मौलिक अधिकार, जिसको इक्यावन ए भी कहा जाता है। अब इसके अंदर क्या है मौलिक अधिकार के अंदर, तो देखिए ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है, तो याद रखिएगा। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान के बयालीसवें संशोधन यानी उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया। इसे रूस से, रूस के संविधान से लिया गया, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। इसको कहां से लिया गया, रूस के संविधान से लिया गया। इसे भाग चार के क में अनुच्छेद इक्यावन क के तहत रखा गया है। मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, ग्यारह। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, तो ग्यारह है। तो ये हमारा हो गया आर्टिकल 51 ए, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आता है अनुच्छेद चौवन, राष्ट्रपति का चुनाव। क्या आता है, अनुच्छेद चौवन, राष्ट्रपति का चुनाव। अब देखते हैं राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचन मंडल जिसे इलेक्ट्रोल कॉजेल, ठीक है, कॉलेज, इलेक्ट्रॉल इलेक्ट्रोलर कॉलेज भी कहा जाता है, ठीक है। संविधान के अनुच्छेद चौवन में इसका वर्णन है, यानी जनता अपने राष्ट्रपति का चुनाव सीधे नहीं करती। आपको सभी को मालूम है कि जनता अपने राष्ट्रपति का चुनाव जो है डायरेक्ट नहीं करती, बल्कि उनके द्वारा चुने गए प्रतिनिधि करते हैं। चूंकि जनता राष्ट्रपति का चुनाव सीधे नहीं करती, इसलिए इसे परोक्ष या अप्रत्यक्ष चुनाव कहा जाता है या निर्वाचन प्रणाली कहा जाता है। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव में सभी राज्यों की विधानसभाओं एवं संघ राज्य क्षेत्रों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और लोकसभा तथा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। उल्लेखनीय कि राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति चुनाव में वोट नहीं डाल सकता। आपको मालूम कि राष्ट्रपति द्वारा जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो उसके खिलाफ वोट नहीं डाल सकते, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि विधानसभा, राज्यसभा, विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। और चुनाव जो है राष्ट्रपति चुनाव है अनुच्छेद 54, ठीक है, आर्टिकल 54 में राष्ट्रपति का चुनाव दिया गया है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद आते हैं अनुच्छेद 64, आर्टिकल नंबर 64, ठीक है। अब ये क्या है, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। ये इंपॉर्टेंट है, क्या होता है, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ठीक। यह दिया गया आर्टिकल 64 में। संविधान के अनुच्छेद 63 के अनुसार भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। अब आपको यहाँ पर एक एक अनुच्छेद और दिख जाता है कि अनुच्छेद 63, ठीक है, आर्टिकल नंबर 63 के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति होगा, ठीक है, ये कहा गया आर्टिकल 63 में। और आर्टिकल 64 में कहा गया कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। संविधान में उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया है। कहां से ग्रहण किया गया है? तो अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया है। इस प्रकार से भारत में उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका उपराष्ट्रपति पद की कुछ परिवर्तन सहित अनुकूल अनुकृत है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सदस्य होता है और अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करता है, ठीक है। उसके बाद है अनुच्छेद 75, आर्टिकल नंबर 75 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री एवं मंत्री परिषद की नियुक्ति से संबंधित है। किससे है? प्रधानमंत्री एवं मंत्री परिषद की नियुक्ति से संबंधित है। ये अभी हाल ही हाल में कई एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है, इस वाले अनुच्छेद को। तो अनुच्छेद 75, भारत के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेंगे तथा प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। क्या बोला जा रहा है सुनिएगा, भारत के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेंगे तथा प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। मंत्रिपरिषद की संख्या लोकसभा की कुल सदस्यों की संख्या का 15% होगी, ठीक है, ये कहा गया है संविधान संशोधन 91 में 2003 में, ठीक है। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व होगी। प्रत्येक मंत्री को अपना पद ग्रहण करने से पूर्व अपने पद एवं गोपनीयता की शपथ लेनी होगी। तो ये दिया गया है आर्टिकल नंबर 75 में प्रधानमंत्री एवं मंत्रिपरिषद की नियुक्तियों से संबंधित, ठीक है। उसके बाद में अनुच्छेद 76 मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 76 भारत का महान्यायवादी, ठीक है, भारत का महान्यायवादी, ठीक, महान्यायवादी सर्वप्रथम भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है। कौन होता है?
अटॉर्नी जनरल, इसको क्या कहा जाता है इंग्लिश में? अटॉर्नी जनरल, ठीक है। महान्यायवादी सर्वप्रथम भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है। भारत का महान्यायवादी ना तो संसद का सदस्य होता है, ये पॉइंट याद रखिएगा, ना तो संसद का सदस्य होता है ना ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी सदन में अथवा उसकी समितियों में बोल सकता है, किंतु उससे मत देने का अधिकार नहीं होता। ये बात याद रखिएगा कि महान्यायवादी ना तो संसद का सदस्य होता है और ना ही मंत्री मंडल का सदस्य होता है, परंतु वो किसी भी सदन में जाकर बोल सकता है, ठीक है, पर वोट नहीं कर सकता। अनुच्छेद 88 के उसमें दायरे में महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। अब ये याद रखिएगा, अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। और ये इसको सब अपना इस्तीफा भी किसको देगा? तो राष्ट्रपति को देगा, ठीक है। महान्यायवादी बनने के लिए वही अर्हताएं होनी चाहिए जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए होती है, ठीक है। महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है, ठीक है। तो ये जो है मोस्ट आईएमपी है, अटॉर्नी जनरल 76 आर्टिकल, ठीक है। उसके बाद है अनुच्छेद 110, ठीक है, 110, धन विधेयक को परिभाषित किया गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। धन विधेयक को क्या किया गया है? देखिए आजकल जो पूछे जाते हैं ना आर्टिकल, वो एकदम इजी वाले आर्टिकल नहीं पूछे जाते, थोड़े से डिफिकल्ट आर्टिकल पूछे जाते हैं, थ्योरी बेस्ड आर्टिकल पूछे जाते हैं। तो धन विधेयक को परिभाषित किया गया है इसके अंदर में, किसके अंदर में? 110 आर्टिकल के अंदर में। इसीलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा थ्योरी बेस रखा है, ठीक है, ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। इस अनुच्छेद के अनुसार कोई विधेयक धन विधेयक तब समझा जाएगा यदि उसमें कर लगाना, कम करना या बढ़ाना, उसको नियमित करना या उसमें कोई परिवर्तन करना, ठीक है। उसके बाद भारत सरकार की ओर से ऋण लेना, नियमित करना तथा किसी आर्थिक भार में कोई परिवर्तन करना, भारत की संचित निधि का आकस्मिक निधि में कुछ धन डालना हो या निकालना हो, भारत की संचित निधि में से किसी व्यय के संबंध में धन दिया जाना हो, भारत की जमा पूंजी किसी भी व्यय के दिए जाने की घोषणा करना, ऐसे व्यय को बढ़ाना हो, भारत की संचित निधि तथा सार्वजनिक लेखों में धन जमा करना या लेखों की जांच पड़ताल करना, उपरोक्त एक से छह उल्लिखित विषयों में संबंधित विषय, धन की आय तथा व्यय के प्रति अन्य किसी प्रकार का मामला हो, तब हम कौन सा आर्टिकल अनुच्छेद 110 यानी धन विधेयक को परिभाषित कर सकते हैं इन पूरे के द्वारा, ठीक है। कर लगाना या कर कम करना, बढ़ाना, तो ये सब आता है धन विधेयक को परिभाषित करता है, इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। आजकल जो पूछा जा रहा है मैं आपको बता देता हूँ, अनुच्छेद डायरेक्ट नहीं पूछे जाते, ये घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मैं ये सारे आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया दसवां। अब देखते हैं ग्यारहवा, ये नौवां अनुच्छेद।
अनुच्छेद 124 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार एग्जामों में पूछा गया है। अनुच्छेद 124 के तहत सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट का मतलब है सर्वोच्च न्यायालय का गठन अनुच्छेद आर्टिकल 124 में किया गया है, ठीक है। अनुच्छेद 124 4 न्यायाधीशों को कार्यकाल से हटाने का प्रावधान यानी महाभियोग, ये दोनों पूछे जाते हैं, आपको याद रखना है। 124 सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय का गठन, 124 4 न्यायाधीशों को कार्यकाल से हटाने का प्रावधान जिसको महाभियोग कहा जाता है। फिर आता है दसवां अनुच्छेद 148 कैग की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ठीक है। 148 कैग मतलब कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, मोस्ट आईएमपी है, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं थोड़ा सा। भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक, जिसको कहा जाता है कंट्रोलर एवं ऑडिटर जनरल, अर्थात नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक, आमतौर पर कैग के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? कैग, ठीक है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 में कैग का प्रावधान है, जो केंद्र एवं राज्य सरकारों को के विभागों और उनके द्वारा नियंत्रित संस्थाओं के आय व्यय की जांच करता है। यह संस्था सार्वजनिक धन की बर्बादी के मामलों को समय समय पर प्रकाश में लाता है। आपने कई बार देखा होगा कैग की रिपोर्ट आपने कई बार पढ़ी होगी, ठीक है। बहुत सारे घोटालों को उजागरित किया गया था कैग के रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। नियंत्रक महालेखक परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। नियुक्ति याद रखिएगा, कैग की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है, किंतु उसे पद से संसद के दोनों सदनों के समावेदन पर ही हटाया जा सकेगा। किसके? संसद के दोनों सदनों, लोकसभा राज्यसभा के किससे समावेशन पर से ही हटाया जा सकता है, ठीक है। इसकी पदावधि पद ग्रहण करने की छह वर्ष तक की होती है, लेकिन यदि इससे पूर्व पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेता है तो अवकाश ग्रहण कर लेगा, ठीक है। ये याद रखिएगा पॉइंट कि अगर पैंसठ वर्ष पहले ही पूर्ण कर लेता है तो क्या होगा, अवकाश ग्रहण कर लेगा। यह सेवा निवृत्त के पश्चात भारत सरकार के अधीन कोई पद धारण नहीं कर सकता। जब वो रिटायर हो जाएगा उसके बाद वो भारत सरकार का कोई पद धारण नहीं कर सकता। नियंत्रक महालेखक परीक्षक सार्वजनिक धन का संरक्षण करता है, ठीक है। अब देखते हैं अनुच्छेद जो इंपॉर्टेंट है 386, संसद को संविधान संशोधन का अधिकार दिया किसने? ये डायरेक्ट आपको याद रख लेना है, 386 संविधान को संसद, संसद को संविधान संशोधन का अधिकार दिया, ठीक है। उसके बाद में आता है अनुच्छेद 370, अनुच्छेद 370, अनुच्छेद 370 जो है तो ये जो आपको मालूम होगा जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा, आपको मालूम होगा किसको, जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा किसके अनुसार है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है 370, अनुच्छेद 370, ठीक है। ध्यान रखिएगा अनुच्छेद 370 के बारे में।
उसके बाद में देखिए, अब अनुच्छेद 370 की विशेषताएं मैं आपको बता देता हूं, विशेष दर्जा किस प्रकार से है। तो जम्मू कश्मीर के नागरिकों के पास दोहरी नागरिकता होती है, जम्मू कश्मीर का राष्ट्रध्वज अलग होता है। तीसरा पॉइंट है, जम्मू कश्मीर की विधानसभा का कार्यकाल छह वर्ष होता है, जबकि भारत के अन्य राज्यों की विधानसभाओं का कार्यकाल पांच वर्ष होता है, ठीक है। उसके बाद में है, जम्मू कश्मीर के अंदर भारत का राष्ट्रध्वज या राष्ट्रीय प्रतीकों का अपमान अपराध नहीं होता। भारत के उच्चतम न्यायालय के आदेश जम्मू कश्मीर के अंदर मान्य नहीं होते हैं। भारत की संसद को जम्मू कश्मीर के सभी संबंध में अत्यंत सीमित क्षेत्र में कानून बना सकते हैं। धारा 370 की वजह से कश्मीर में आरटीआई लागू नहीं है, आरटीआई लागू नहीं है, कैग लागू नहीं है। संक्षेप में कहें तो भारत का कोई भी कानून वहां लागू नहीं होता। कश्मीर में महिलाओं पर शरीयत कानून लागू है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट है जो अनुच्छेद 370 के अधीन है, ठीक है। तो आप ये सब पूरा पढ़ लीजिएगा थोड़ा अच्छे से। ये हो गए बारह अनुच्छेद। इसके बाद पार्ट टू में हम इसके जो संविधान का जो अभी मैं आपको पार्ट टू पढ़ाऊंगा, ये हो गया पार्ट वन। आपको लगेगा पार्ट वन अच्छा लग रहा है आपको तो कमेंट नीचे करिएगा, तो मैं पार्ट टू में आप लोगों को ये वाले जितने भी इंपॉर्टेंट हैं, ये कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, जैसे आर्टिकल 58 राष्ट्रपति निर्वाचन होने के लिए अर्हता है, फिर आर्टिकल 61 राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया, फिर आर्टिकल 63 भारत के उपराष्ट्रपति, फिर आर्टिकल 79 संसद का गठन, फिर आर्टिकल 124 उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन, 155 राज्यपाल की नियुक्ति, फिर 341 अनुसूचित जातियां, फिर 342 अनुसूचित जनजातियां, फिर 352 आपातकाल की घोषणाएं। इसके बाद में आगे भी इसके अंदर होगा पार्ट टू के अंदर। तो अगर आपको लगेगा कि आपको पार्ट टू चाहिए तो आप बता दीजिएगा, तो मैं पार्ट टू आप लोगों के लिए बना दूंगा, ठीक है। अगर आपको लगता है कि पार्ट टू आप लोगों के लिए होना चाहिए, यानी इसके बाद मुझे और बनाना चाहिए, तो आप मुझे बता दीजिएगा, तो मैं आपको पार्ट टू जो है नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू का पूरा जो जितने भी इंपॉर्टेंट है यानी अनुच्छेद जो एग्जाम में पूछे गए हैं, तो वो सारे मैं आप लोगों को पार्ट वन और जैसे पार्ट वन हो गया, अब इसके बाद मैं पार्ट टू में मैं आधे जितने और इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में पूछे गए हैं वो मैं आपको करा दूंगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में जो है इतना, आज के वीडियो में इतना ही करते हैं, क्योंकि अगर वीडियो ज्यादा बड़ा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये वीडियो जो है आपको बोरिंग करने लग जाएगा, इसलिए जो है छोटे-छोटे वीडियो में करने की कोशिश करेंगे। इसके बाद अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं पार्ट टू इसका बना दूंगा, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा रहा होगा कि ये वीडियो अच्छा लगा तो मैं आपको पार्ट टू बना दूंगा, कमेंट करिएगा वैसे, ठीक है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा गलत हो गया लग रहा है, अनुच्छेद 386 नहीं है, ये 368 है, ठीक है। संसद को संविधान संशोधन का अधिकार जो है वो है 368, थोड़ा सा गलती हो गया यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा टाइपिंग में, ये 386 नहीं है, दिख गया तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, 368 है, ठीक। तो आप मुझे कमेंट कर कर बताइएगा अगर आपको ये वाला पार्ट अच्छा लगा हो तो, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट पार्ट आप लोगों के लिए बना दूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय।